केंद्र सरकार को लेकर किसानों का आक्रोश अभी भी बरकरार है। एमएसपी पर फसलों की खरीद की गारंटी मांग रहे किसानों का धरना पिछले 11 दिनों से जारी है। सरकार से चार दौर की बातचीत हो चुकी है, लेकिन चारों दौर की बातचीत बेनतीजा रही। दो बार हरियाणा पंजाब के शंभू बॉर्डर पर किसानों का पुलिस से टकराव हो चुका है। 21 फरवरी को किसानों ने दिल्ली चलो मार्च का ऐलान करते हुए दिल्ली कूच करने की कोशिश की। इस दौरान पुलिस से हुए टकराव में एक किसान की मौत हो गई। सरवन सिंह पंधेर और जगजीत सिंह डल्लेवाल समेत कई किसान घायल हुए। ये देखते हुए किसानों ने दिल्ली कूच टाल दिया और अब किसान संगठनों के समर्थन में संयुक्त किसान मोर्चा भी उतर आया है। उसने देश भर में आज काला दिवस मनाने का ऐलान किया है। इसके साथ किसान ट्रैक्टर मार्च निकालेंगे। हालाँकि इस दौरान सड़कों को जाम नहीं किया जाएगा। संयुक्त किसान मोर्चा की ओर से लोगों को घरों और गाड़ियों पर काले झंडे लगाने की अपील की गई है। आपको बता दें कि खनौरी बॉर्डर पर 21 साल के शुभकरण की मौत के विरोध में किसान शुक्रवार यानी कि आज देश भर में Black day मनाएँगे, जिसे आक्रोश दिवस नाम दिया गया है। किसानों का आरोप है कि पुलिस झड़प में उनके किसान की मौत हुई है, साथ ही 12 किसान घायल हुए हैं। किसानों में इसे लेकर रोष है। उनका कहना है कि शुक्रवार को वो आगे की रणनीति तय करेंगे। किसानों के प्रदर्शन के बीच पंजाब सरकार ने किसानों के समर्थन पर एक बड़ा फैसला लिया। दरअसल पंजाब की भगवंत मान सरकार ने किसानों और पुलिस के साथ हुए टकराव में मारे गए किसान शुभकरण सिंह के परिवार को एक करोड़ का मुआवजा देने की घोषणा की है। राज्य की आप सरकार उसकी बहन को नौकरी, इसके साथ ही राज्य की आप सरकार उसकी बहन को नौकरी देगी। वहीं किसान आंदोलन में हंगामे के बाद हरियाणा पुलिस एक्शन में नजर आ रही है। अंबाला पुलिस ने ट्वीट कर बताया कि किसान संगठनों के पदाधिकारियों को एनएसए के तहत नजरबंद करने की तैयारी शुरू कर दी गई है। इसके तहत किसानों से आंदोलन के दौरान सरकारी संपत्ति को हुए नुकसान की भरपाई कराई जाएगी। इसके लिए सरकार किसानों के बैंक खातों को सीज कर रही है, उनकी संपत्तियों की कुर्की कर रही है। किसान नेताओं और पदाधिकारियों को नजरबंद करने की योजना भी सरकार की है। हालाँकि किसान नेताओं पर एनएसए लगाने के फैसले पर सरकार पलट गई है। इस मामले में अंबाला रेंज के आईजी ने कहा है कि सभी संबंधित पक्षों को ये साफ किया जाता है कि अंबाला के कुछ किसान नेताओं पर एनएसए के प्रावधानों को लागू करने के मामले पर फिर से फैसला किया गया है और फैसला लिया गया है कि इसे लागू नहीं किया जाएगा। दूसरी तरफ किसानों के आक्रोश को देखते हुए दिल्ली पुलिस को हाई अलर्ट कर दिया गया है। 12 फरवरी से ही दिल्ली के तीनों बॉर्डर टिकरी, गाजीपुर और सिंघू सील हैं। कई कई लेयर्स की बैरिकेडिंग तीनों बॉर्डर पर हैं। हथियार, आँसू गैस, वाटर कैनन जैसे सभी इंतजाम करके दिल्ली पुलिस, पैरा मिलिट्री फोर्स तीनों बॉर्डर पर तैनात है। दिल्ली पुलिस का निर्देश है कि किसी भी हालत में किसानों को दिल्ली में ना घुसने दिया जाए। फिलहाल इस खबर में इतना ही।